ये बात तो हम सभी जानते ही हैं कि हमारी जीवन में आए दिन जितनी भी समझाय आती रहती हैं वो ग्रहों की चाल से परिवर्तन होता है ज्योति शास्तुरों का मानना है कि ग्रह न चत्रों के परिवर्तन से बैक्ति के जीवन बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है जिसके बारे में राश्यों के अंसार पता भी लगाया जा रहा है वहीं ये बात भी सच है कि वक्त हमेशा एक समान नहीं रहता है अगर किसी पर दुखों का पहार टूपता है तो दोसरी और खुश्या भी आती है आपको बता दे कि ये सब कुछ ग्रहों पर ही अधारित होता है लेकिन आज हम आपको बता दें कि जोती शायतर का मानना है कि आने वाले समय में राहू और केतु आमने सामने होने वाले हैं जिसकी वज़ा से ऐसी कुछ राशिया है जिनको बहुत ही ज्यादा लाव होगा और तो और इनके जीवन में खुश्यों का आगमन भी होगा और इनको अपने भागे का भी पूरा साथ क्राथ होगा तो आए जानते हैं कि आखिर कौन सी है उराशिया जिन पर राहू केतु महरबान होने वाले हैं पहला मेशरासी सबसे पहले बात करते हैं मेशरासी वाले जात्कों की आपको बताते चले कि आने वाले समय में इन पर राहू और केतु की गिर्पा परसने वाली है जिससे कि इने धनलाव होगा और तो और अगर ये विद्यारतियां तो इनका पढ़ने में भी मन लागेगा और इसके अलावा आपके संतान की योड़ से आपको कोई खुशवरी मिल सकती है हो सकता है कि आने वाले समय में आप दूसरे शहर और घर में भी शिफ्ट हो सकते हैं आपके जायतरकार असानी से पूर्य हो जाएंगे आपको प्रेकाले अस्तर पर कई ऐसे औसर प्राफ्ट होंगे जिन में आपको अच्छा लाब मिलेगा घर परिवार में खुशियां मनी रहेंगी दोसरा मिथ हुंडाशी इस राशी वाले जातकों के उपर राहू और केतु महरबान होने वाले हैं जिसकी वज़ा से इन जातकों के अंदर एक नई पूर्जा का संचार होगा और इसके साथ ही साथ इनके अंदर ध्रिण इच्छा सकती भी आएगी इतना ही नहीं आपको ये भी बता दे कि आने वाले समय में आप कई चुनवतियों का सामना असानी से करेंगे तीसरा करकराशी इस राशी वाले जातकों पर राहू और केतु की किरपा परसने वाली है जिससे किनके आतिक मामरों में ब्रिद्धी होने की संभावना बन रही है और इतना ही नहीं इसके साथ ही साथ इन जातकों की परिवारिक परिशानिया भी दूर होंगी और माता की सेहत में सुधार आएगा आपको बताते चले कि आने वाले समय में आपकी सोच में कुछ बतलाओ दिया सकता है जो कि आपके लिए बहुत ही लापदायक साबित होगा चौथा तुलाराशी इन राशी वाले जात्कों को आने वाने समय में अपने कारे छेत्र में आपात सफलता मिलने वाली है और इतना ही नहीं आपको बताते चलें कि आने वाला समय आपके लिए बहुत शुग्र होने वाला है और आई के सभी नए साधन प्राप्त हो सकते हैं आपको अपने कैरियर में कई सुनारे औसर मिनने के योग बन नहीं हैं और इन जात्कों की लव लाइफ बहुत ही अच्छी रहेगी संतान के स्वास बिर सुनार आएगा बेरोजगार व्यक्तियों को रोजगार मिनने की संभावना बन नहीं है कार्य अस्तर पर आपको मान मान के प्राप्ति होगी नेक्स्ट नाइन स्पेच्छोल से मिन तराएग रिपो